नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कंक्रीट्स के ग्रेड्स के बारे में कि कंक्रीट के ग्रेड्स किस इस तरह से मार्केट आपको बनाने चाहिए और जो हम construction करते हैं उसमें किस टाइप ऑफ construction के लिए किस ग्रेड का कंक्रीट हमें इस्तेमाल करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, कई बार हमारे क्लाइंट्स हमसे ये सवाल करते हैं कि सर, जो भी आप construction बता रहे हैं कंक्रीट मिक्स का, वो जब हम ठेकेदार से बात करते हैं या अपने कॉन्ट्रैक्टर से बात करते हैं तो वो कुछ और रेशियो बताता है। ऐसी स्थिति में हमें कौन से रेशियो को अडॉप्ट करना चाहिए? तो आज के वीडियो में मैं आपको यही जानकारी दे रहा हूँ कि जनरली जो आप मार्केट सिनेरियोज़ में construction देखते हैं उसमें कंक्रीट का एम टेन से लेके एम फिफ्टी ग्रेड्स तक इस्तेमाल होता है। हालांकि ये ग्रेडिंग एम एटी तक जाती है जितनी मुझे नॉलेज है, बट ज़्यादातर construction अगर आप रेजिडेंशियल एरियाज़ में देखेंगे तो M twenty, M twenty five तक ये ग्रेडिंग जाती है। उसके बाद ये ग्रेडिंग रेजिडेंशियल एरियाज़ में नहीं जाती। हाँ, कमर्शियल एरियाज़ में ग्रेडिंग जो है एम ट्वेंटी फाइव से आगे जाती है और एम फिफ्टी तक चली जाती है। ब्रिजेस एंड बाकी और कंस्ट्रक्शंस में ये एम एटी, एटी फाइव तक भी जाते हुए मैंने देखा है कि ये इन साइट्स पे जाती है, मगर वो हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे, वो आगे कभी हम डिस्कस कर सकते हैं। आज के वीडियो में हम बेसिकली एम टेन से एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड तक ही वीडियो के ग्रेड्स के बारे में ही बात करेंगे। दोस्तों, ये जो एम टेन और एम फिफ्टीन ग्रेड की हम बात करें, ये बेसिकली एक हमें बताता है कि हमारा जो कंक्रीट है वो कितनी स्ट्रेंथ को बियर करता है और वो कितने हद तक लोड को ले सकता है। जैसे जैसे ग्रेडिंग्स बढ़ती जाती हैं वो कंक्रीट उतना ही ज़्यादा स्ट्रांग होता है, वो ज़्यादा लोड को बियर कर सकता है। रेजिडेंशियल एरियाज़ में हम पहले एम फिफ्टीन का इस्तेमाल करते थे, अब हम एम ट्वेंटी और एम ट्वेंटी फाइव का इस्तेमाल करते हैं। ये एम फिफ्टीन और एम टेन अब बहुत पहले ही ऑब्सोलीट हो चुके हैं, मगर कुछ पुराने कॉन्ट्रैक्टर्स और मिस्त्री आज भी इस ग्रेड को इस्तेमाल करते हैं। ये जो एम फिफ्टीन, एम ट्वेंटी और एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड्स हैं, इसमें बेसिकली जो डिफरेंस होता है वो सीमेंट के रेशियो का डिफरेंस होता है। अगर हम सीमेंट की मात्रा को बढ़ाते जाते हैं तो हमारी ग्रेडिंग्स भी बढ़ती जाती हैं। जिस मात्रा में हम सीमेंट रखते हैं उसी ही प्रपोर्शनेट हम इसमें मोरंग या कोर्स सैंड आप कह सकते हैं और एग्रीगेट्स यानी कि बजरी जो आप इस्तेमाल करते हैं वो उसी के अनुपात में रखी जाती है। जनरली जो एम फिफ्टीन का जो ग्रेड होता है उसमें हम जो सीमेंट और रेशियो कोर्स सैंड और कोर्स एग्रीगेट का रखते हैं वो one is to two is to four रखते हैं। यानी कि अगर एक हमारा सीमेंट है तो दो हमारी मोरंग होगी और हमारी चार जो है क्वांटिटी में हमारा एग्रीगेट्स होंगे। मगर जब हम एम ट्वेंटी की बात करते हैं तो हमारा इसमें जो रेशियो होता है one is to one point five is to three होता है। यानी कि अगर हम एक सीमेंट लेते हैं तो हमें उसका डेढ़ गुना लगभग मोरंग लेनी है और लगभग तीन गुना हमें अपने कोर्स एग्रीगेट्स लेने हैं और इनको हम जब मिक्स बनाते हैं तो हमारा एम ट्वेंटी ग्रेड बनता है। इसी तरीके से एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड होता है one is to one is to two. उस रेशियो में हम एक सीमेंट, एक मोरंग और दो अपनी कोर्स एग्रीगेट्स को लेकर मिक्स करते हैं।
उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इसमें जो हम सीमेंट लेते हैं वो जनरली ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट का इस्तेमाल करते हैं, जो कि आपको मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इन सारी चीज़ों को मिलाकर जो भी आप कंक्रीट का ग्रेड बनाते हैं वो बेसिकली आपके रेजिडेंशियल पर्पज़ के construction में काम आता है। अब हम एम फिफ्टीन ग्रेड का इस्तेमाल नहीं करते हैं, अब हम ज़्यादातर एम ट्वेंटी या एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड का इस्तेमाल करते हैं अपने कॉलम्स और स्लैब एरियाज़ में। अगर कोई भी कॉन्ट्रैक्टर आपका एम फिफ्टीन ग्रेड का इस्तेमाल करता है तो आप उसको बताइए कि आप एम फिफ्टीन ग्रेड को इस्तेमाल करना बंद करें और आपकी साइट पर एम ट्वेंटी ग्रेड का ही इस्तेमाल करें या एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड का इस्तेमाल करें। इससे ज़्यादा अगर आपको कोई भी और जानकारी चाहिए तो आप अपने लोकल एरिया के आर्किटेक्ट या इंजीनियर से बात कर सकते हैं, वो आपकी इसमें ज़रूर मदद करेगा। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार।